चौदह जनवरी को लोगों को नगर पंचायत से एक नोटिस मिलता है, जिसमें लिखा होता है अंतिम नोटिस। मानक के अनुसार सड़क के मध्य से दोनों तरफ 20 फीट के दायरे में आपका स्थायी अस्थायी अतिक्रमण है, जिसको चिन्हित भी कर दिया गया है। आप अपनी इस चिन्हित की गई जगह को सात दिवस के अंदर स्वयं उठा लें, अन्यथा आपका अतिक्रमण बलपूर्वक हटा दिया जाएगा। ठीक छह दिन बाद यानी 20 जनवरी 2024 को नगर पंचायत द्वारा लोगों से अपील की जाती है और उसी शाम को बुलडोजर लगाकर लोगों के मकान व दुकानों को ध्वस्त कर दिया जाता है। लोग भौचक्का होकर ये देखते हैं कि दुकानों का सामान उनके ही सामने बर्बाद हो रहा है। कई दर्जनों मकानों को ध्वस्त करने के बाद जनता में आक्रोश फूट पड़ता है। वे अधिशासी अधिकारी को समझाने की कोशिश करते हैं कि आप हमको दो दिन का समय दीजिए, हम स्वयं खाली करके इसको हटा देंगे। अधिशासी की दबंगई के सामने बुलडोजर लगातार भोली भाली जनता के मकान और दुकानों पर गाज गिराते हुए नजर आ रहा है, जबकि उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ द्वारा सख्त आदेश दिया गया है कि गरीब का आशियाना उजाड़ने से पहले बंदोबस्त कर दें।
नगर निकाय के सभी नगर आयुक्तों को, विकास प्राधिकरणों के जितने भी उपाध्यक्षगण हैं, वे भी इस बात को सुनिश्चित करें कि किसी गरीब को न छेड़ें। जिला प्रशासन के लोग भी इस बात को सुनिश्चित करें। मैं देखता हूँ गरीब की झोपड़ी उजाड़ते हैं आप। गरीब की झोपड़ी पे आपका बुलडोजर नहीं चलना चाहिए। और गरीब अगर कहीं पे उसने ऐसी भूमि पर उसका मकान बन ही गया है तो पहले उस जो आरक्षित श्रेणी की हो तो उन्हें पहले कहीं कोई व्यवस्था दीजिए, व्यवस्था देने के बाद तब जाकर के उसकी सहमति से फिर उसको पुनर्वास करिए।
गुस्साई जनता ने अधिशासी अधिकारी अमर बहादुर की जब दबंग जुबान सुनी तो गुस्सा बेकाबू हो गया और धक्का मुक्की करके सड़क पर गिरा दिया। तस्वीरों में आप साफ देख सकते हैं कि किस तरह से नगर पंचायत अधिशासी अधिकारी को जनता कैसे बीच सड़क पर गिरा रही है। जी हां, हम बात कर रहे हैं नगर पंचायत मक्खनपुर की, जहां बिल्टीगढ़ चौराहे से बैंक चौराहे तक चौड़ीकरण किया जा रहा है। निर्माण करा रही नगर पंचायत मक्खनपुर ने सड़क किनारे स्थित मकानों को हटाने के लिए पाँच माह पहले नोटिस दिया था। नगर पंचायत से तीन बार नोटिस दिए जाने पर अतिक्रमण के दायरे में आ रही इमारतों को लोग नहीं हटा रहे थे। इस कारण निर्माण कार्य प्रभावित हो रहा था। इस पर डीएम उज्जवल कुमार ने अतिक्रमण हटाने का निर्देश दिया। नगर पंचायत मक्खनपुर ने शनिवार को भ्रमण कर लोगों से अतिक्रमण हटाने की अपील की।
उसी देर शाम पुलिस फोर्स के साथ अधिशासी अधिकारी समेत नगर पंचायत के समस्त अधिकारियों ने बुलडोजर लगाकर कई दर्जनों मकानों व दुकानों को ध्वस्त करा दिया। दुकानों में सामान होने की वजह से लोगों को काफी नुकसान झेलना पड़ा। कार्यवाही के दौरान स्थानीय लोगों में अफरा तफरी मची रही। करीब रात नौ बजे बुलडोजर वहाँ से गया, तब लोगों ने चैन की सांस ली और सुबह होते ही अपने मकान और दुकान को तोड़कर जगह खाली करने में जुट गए।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।